हेलो एब्रीवन आज मैं आपको बता हूँगी कैसे आप घर पे बॉटर कलर्स या पेंट बना सकते हैं वो भी बहुत इजीली में इंग्रीडियंट है और परपस फ्लावर या मैदा सॉल्ट और पानी वॉटर आप अपने सर्फिस को बचाने के लिए या तो न्यूस पेपर या नेपके नहीं से लगा सकते हैं तो चाप मच मैदा बनी स्पुम्सॉल वहने स्पुम्सॉल वहने स्पुम्सॉल प्रफेल समयापको इर दीडिये पालिया दनना तो इसे अच्छे से मिलाने है तो इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसमें अभी थोड़ा सा पानी डालना है और याद जदमें इसमें इक भी लंस में होने चाहिए और वाटर करे खड़ाब भी हो सकते हैं अब रेडिये विए बिल्कुल लिकुड पॉर्म है और आपका भी ऐसी होना चाहिए तब आपको आइस ट्रेय लेना है आप कुछ भी ले सकते हैं, मैं अपस ये ओल्ड आइस ट्रे थी, तो मैं ये सब में डालता हूँ है, ये वोटर कलर का पेस से ये सब में डालती है, अब यहाँ पर मैं अपस थोड़े इंडिडियन्स है, इनमें मिलाने के लिए और ये है होली कलर, ये है डेश वशिंग सोप और ये है सिंदूर, ये है महावर जो ममी और पेर में लगाती है, और ये है डिटरजेंट, आप चाओ तो आप कलर फॉल नेल पॉलिश भी ले सकते हैं, सबसे पहले में डालूंगे टिश सोप, तो ये देखिए, मेरा पिंक परपल बन गया है, और मेरे ग्रीन, पिंक, रेड, ब्लू और परपल कलर्स बन गया है, बहुत ही असानी से, तो अब मैं आपको देखाऊंगी इसमें पेंटिंग कैसे होती है, तो वैस आपने देखा, ये अच्छे पेंट बन है, तो अब मैं आपको ये ट्री की ब्रांचेज कलर करकर दिखाऊंगी, एरबट से, और इन सारे कलर से, तो ये मैंने ट्री कंप्लीट कर लिया है, आपको बताना बूल गई थी, कि येल्लो कलर कैसे बना है, इसमे बेस में आपको हल्दी एड्ड करने हैं, और आपको येल्लो भी बन गया है, और ये ट्री किता कलरफुल और अच्छा लग रहा है, है ना? तो ये जो मैंने आपको कलर्स बनाने सिखाए है, वो मैंने इंस्टेंट सिखाए है, तो आप इसको कम बनाएए, जितना आपको चाहिए अपनी पेंटिंग के लिए, इसकी थैंक्स फ़र वाचिंग, बाई!